डीसी के एक और over hype movie the Flash को अब ऑफिशियली रिलीज कर दिया गया है हिंदी के साथ अदर लैंग्वेजेस में भी। एंड ये मूवी आपको फुल एंटरटेन करने वाली है क्योंकि इसमें दो बैटमैन, सुपर गर्ल का इंट्रोडक्शन, मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट एंड टाइम टेबल को काफ़ी अच्छे से दिखाया गया है। एंड खास करके टाइम टेबल के कॉन्सेप्ट को इतने अच्छे से दिखाया गया है कि एक टाइम के बाद आपको भी लगने लगेगा कि आप भी टाइम ट्रैवल कर सकते हैं, बट ख्वाबों की दुनिया में ज़्यादा गुम नहीं होना और ये याद रखना कि ये सिर्फ एक मूवी है। एंड अगर आप डीसी के फैन हैं तो मैं आपको इस पूरी मूवी का review सिर्फ एक लाइन में दूंगा कि ये मूवी आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी। आप इसे थिएटर में जाके देख सकते हैं, आपके पैसे बर्बाद नहीं होंगे। एंड दोस्तों अगर आप डीसी के फैन नहीं हो और आपको कैरेक्टर्स के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, फिर भी ये मूवी आपको फुल एंटरटेन करेगी, बट कहीं कहीं पे इसकी स्टोरी आपको थोड़ी कंफ्यूज जरूर कर सकती है। एंड दोस्तों इसके स्टार्टिंग से आपको भर भर के एक्शन देखने को मिलने वाले हैं एंड ये लास्ट तक ऐसे ही बरकरार रहेगा। एंड इसकी स्टोरी लाइन काफ़ी ज़्यादा एंटरटेनिंग है जिसकी वजह से आप थिएटर में बोर तो जरा भी नहीं होने वाले। एंड इस मूवी में कैरेक्टर्स को काफ़ी अच्छे से डेवलप किया गया है एंड छोटा सा छोटा कैरेक्टर जिसकी स्क्रीन टाइम काफ़ी कम थी वो भी आपके माइंड में एक अलग छाप छोड़ के जाने वाला है। एंड अगर आप इसके वीएफएक्स को हॉलीवुड से कंपेयर करते हैं तो इसके वीएफएक्स आपको थोड़ा डिसअपॉइंटेड जरूर कर सकते हैं, बट इतनी छोटी मिस्टेक को थोड़ा इग्नोर किया जा सकता है। एंड ओवरऑल ये मूवी काफ़ी अच्छी है। एंड दोस्तों इसके कैरेक्टर्स ने क्या एक्टिंग करी है, खास करके इज़रा मिलर ने, जिन्होंने अपने ही दो कैरेक्टर को प्ले किया है, जो एक थोड़ा शरीफ सा है एंड सीरियस है एंड सेकंड थोड़ा क्लमजी सा है। ओवरऑल देखा जाए तो ये मूवी आपके फुल पैसे वसूल करने वाली है, तो आप बिना सोचे समझे ये मूवी को जाके देख सकते हैं। तो चलो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक देखते रहिए केआर फिल्मी।